Hello, welcome back to my YouTube channel Zip Of Study. So आज हम करेंगे matter in a surrounding chapter number 1 के कुछ ASSERTION रीज़न जो बच्चों को ज़्यादा दिक्कत आती है करने में कि कैसे अटेम्प्ट करने हैं कैसे नहीं करने। वैसे तो ASSERTION रीज़न की सेपरेट जो है video like how to attempt ASSERTION REASON question, वो ऑलरेडी अपलोडेड है चैनल पे, डिस्क्रिप्शन, अ, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी होगा, वहाँ से भी चेक कर सकते हो। सो, यहाँ पे आज हम क्वेश्चंस भी डिस्कस करेंगे एज वेल एज क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कैसे करना है वो चीज़ भी डिस्कस करेंगे। So in ASSERTION REASON there are two statements given. Okay, दो स्टेटमेंट्स हमेशा गिवन होती हैं, एक ASSERTION and another is reason. So ASSERTION and reason दोनों में से आपको उन दोनों स्टेटमेंट्स को अच्छे से रीड करना है, देखना है कि लाइक कुछ सेंस बन रही है, बात सही बोली गई है कि गलत बोली गई है, जो स्टेटमेंट बताई गई है वो ठीक है गलत है क्या है, वो सब चीज़ें हमें चेक करनी होती हैं। सो, और उसके बाद फिर आपके पास 4 या 5 ऑप्शंस दी होती हैं, उनमें से कुछ, अ, आपको सिलेक्ट करनी होती है कोई भी एक ऑप्शन। लाइक अगर यहाँ पे मैं आपको ऑप्शंस दूं, सो फर्स्ट ऑप्शन इज कि both ASSERTION and reason are true, ठीक है जी, दोनों ट्रू हैं एंड जो रीजन है is correct explanation of ASSERTION. Okay, correct explanation का मतलब होता है कि जो दो स्टेटमेंट्स गिवन थी ASSERTION एंड रीजन, उसमें से दोनों सही हैं और जो रीजन है ना वो एग्जैक्टली ASSERTION वाले का रीजन है। ठीक है जी, रीजन का मीनिंग क्या होता है, किसी भी एक स्टेटमेंट को रीजन देना कि ये इसकी वजह से है। सो, अगर एक ASSERTION गिवन है, एक रीजन गिवन है, अगर दोनों सही हैं तो उसके बाद आपको ये सोचना है कि रीजन जो है वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन है ASSERTION की कि नहीं। सेकेंड ऑप्शन है कि both A and R are true but R is not correct explanation of A. Okay, not correct explanation of A, A की एक्सप्लेनेशन सही नहीं दी उसने ASSERTION की। क्लियर। थर्ड ऑप्शन होती है कि ASSERTION ट्रू है बट रीजन क्या है, फॉल्स। ओके, ये जो ऑप्शंस है ना ये एक्चुअली वेरी करती रहती हैं, सो इसको प्लीज ध्यान में रखना। क्वेश्चन अटेम्प्ट करते टाइम ऑप्शंस को जरूर अच्छे से देख लेना। पहली दो तो ऑलमोस्ट फिक्स रहती है, नीचे वाली थोड़ी सी वेरी कर जाती हैं। नेक्स्ट होता है ASSERTION is false, reason is true. Okay, जैसे कई बुक्स के अंदर आपको ये भी मिलेगा कि ASSERTION रीजन दोनों फॉल्स हैं, है ना, ऐसी ऑप्शन भी होती है वहां पे। सो आपको ये चीज में थोड़ा, अ, ध्यान रखना पड़ेगा क्वेश्चन अटेम्प्ट करते time. So now coming to some questions. अब इसके कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखो, ASSERTION है आपके पास यहाँ पे, Camphor disappears without leaving any solid. ठीक है, कैम्फर आपको पता है क्या होता है। कैम्फर जो है वो डिसअपियर हो जाता है without leaving any solid, uh, solid residue. तो इज इट ट्रू और फॉल्स? कैम्फर जो है यस वो लीव हो जाता है, लाइक खत्म हो जाता है विदाउट लीविंग एनी रेसिड्यू, तो it is true in this case. Clear? Reason is कि कैम्फर अंडरगो सब्लिमेशन। उन्होंने रीजन ये दिया है कि कैम्फर जो है वो सब्लिमेशन का प्रोसेस करता है। अब अगर हम पहले ये सोचते हैं कि रीजन ट्रू है कि फॉल्स, तो it's very obvious it is true. Reason true है यहाँ पे क्योंकि वो सब्लिमेशन ही करता है, सब्लिमेशन का प्रोसेस ही होता है वहां पे। नाउ चेक दिस थिंग, देखो दोनों ट्रू हैं, तो दोनों ट्रू मतलब इन दो ऑप्शंस में से कोई भी एक आंसर हो सकता है, राइट? बट हम चुनेंगे कैसे कौन सा आंसर करेक्ट है कि जो रीजन की स्टेटमेंट दी हुई है उनको अच्छे से पढ़ो और चेक करो कि क्या वो रीजन की एक्सप्लेनेशन ASSERTION को एक्सप्लेन कर रही है। यस, इस केस में कर रही है। ऊपर बताया गया था कि कैम्फर जो है वो खत्म हो जाता है बिना कोई भी रेजिड्यू छोड़े, है ना, मतलब बिना कोई भी, अ, सॉलिड पार्टिकल्स छोड़े। सेकंड में जो रीजन है उसमें बता दिया कि कैम्फर क्या करता है, सब्लिमेशन करता है, तो इट मीन्स वो उसी की एक्सप्लेनेशन थी। तो इसमें क्या ऑप्शन करेक्ट है, ऑप्शन 1 कि both A and R are true but R is correct and R is correct explanation of assertion. Coming to next question, कुछ क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, आपको आइडिया हो जाएगा कि कैसे, अ, हमने अटेम्प्ट करने हैं क्वेश्चंस। नेक्स्ट है ASSERTION is it is easier to cook food at high altitudes. तो पहले ये सोचो कि सही है कि गलत है। हाई एल्टीट्यूड्स पे खाना बनाना इजी है? Is it easy? No. High altitudes के ऊपर खाना बनाना इजी नहीं होता, वहां पे बॉइलिंग पॉइंट जो है वाटर का वो कम हो जाता है, सो हम वहां पे मतलब प्रॉपर खाना नहीं बना पाते। ठीक है जी। नेक्स्ट है रीजन। रीजन के अंदर देखो क्या दिया हुआ है कि boiling point of water increases at high altitude. Boiling point जो है पानी का वो इंक्रीज करता है हाई एल्टीट्यूड पे, तो देखो क्या ये सही है या गलत है। यस, इट इज ट्रू। ठीक है जी, सो ये ट्रू है। ऊपर वाले केस में तो ये बोला था कि हाई एल्टीट्यूड्स पे खाना बनाना इजी है, बट वो चीज़ गलत है। ओके, हाई एल्टीट्यूड पे खाना बनाना इजी नहीं होता क्योंकि हमें प्रॉपर सफिशिएंट टेम्परेचर ही नहीं मिलता वहाँ पे। ठीक है जी, सो वो चीज़ फॉल्स है। रीजन जो है वो ट्रू दिया हुआ है, स्टेटमेंट ट्रू है वहाँ पे, तो इट मीन्स कौन सा ऑप्शन हो गया यहाँ पे, दिस वन, कि A is false, R is true. Clear? अगर आपको ना दोनों स्टेटमेंट में से किसी भी एक के ऊपर श्योरिटी हो जाती है फॉल्स वाली, तो आपके लिए सिलेक्ट करना बहुत ईजी हो जाता है यहाँ पे आंसर, दूसरे वाले पे जाना ही नहीं पड़ता आपको। Coming to next question, Assertion is naphthalene does not have, uh, does not leave any residue when kept open for some time. Yes, very obvious, ये भी कैम्फर वाला ही हो गया केस लिटिल बिट। तो नैप्थलीन जो है वो कोई रेजिड्यू नहीं छोड़ती अगर आप उसको ओपन रख देते हो एयर के अंदर, ठीक है। नैप्थलीन बॉल्स आप सबने देखी होंगी। So assertion is true. Coming to reason, the conversion of solid directly into gas is called condensation. Solid से गैस के अंदर आना, is it condensation? No, it is not condensation. तो रीजन इज फॉल्स। तो कौन सी ऑप्शन करेक्ट होगी? थर्ड वाली, कि ASSERTION ट्रू है but reason is not true, मतलब रीजन क्या हो गया? False. Clear? So next question देखते हैं। इससे जस्ट आपको क्या होगा, प्रैक्टिस हो जाएगी ASSERTION रीजन की, है ना। ऊपर तो ऑप्शन सेम ही है, नीचे बस स्टेटमेंट्स आपको अच्छे से पढ़ते जाना और सोचते जाना है कि सही है कि गलत है। Clear? So next is solids do not diffuse into air. Solid जो होते हैं वो एयर के अंदर डिफ्यूज नहीं होते। Is it true और फॉल्स? यस, ट्रू, है ना। ऐसा तो नहीं है कि सॉलिड पार्टिकल्स यहाँ पे पड़े हैं और वो एयर के अंदर मिक्स हुए जा रहे हैं, डिफ्यूज हुए जा रहे हैं। नो। इसका रीजन इन्होंने क्या दिया है रीजन, इनके according the particles are closely packed in solids. कहते हैं जो पार्टिकल्स हैं सॉलिड्स के अंदर बहुत क्लोजली पैक्ड होते हैं। तो is it true? Yes, the statement is true कि सॉलिड्स के अंदर हमें पता है कि पार्टिकल्स जो हैं वो बहुत क्लोजली टाइटली पैक्ड होते हैं। तो अब हमें ये चेक करना है, देखो ना फिर से कंफ्यूजन क्रिएट होगी, दो आंसर दोनों ही ट्रू आ गए। अब अगर दोनों ट्रू हैं तो फर्स्ट और टू में से कोई ऑप्शन होगी, या तो फर्स्ट सही है या सेकंड सही है। चेक कैसे करेंगे? रीजन की एक्सप्लेनेशन से कि क्या वो ASSERTION को एक्सप्लेन कर रहा है या नहीं। सो, देखो ASSERTION में क्या था कि solid do not diffuse into air, reason में बता दिया कि सॉलिड के जो पार्टिकल्स हैं वो टाइटली पैक होते हैं इसलिए डिफ्यूज नहीं कर सकते। It's वेरी ऑब्वियस थिंग। तो आंसर कौन सा करेक्ट हो गया? फर्स्ट ऑप्शन, कि दोनों सही है एंड जो रीजन है वो भी क्या है, करेक्ट एक्सप्लेनेशन है ASSERTION की। ओके, सो ऐसे ही आप और क्वेश्चंस ट्राई कर सकते हो ASSERTION रीजन के, ताकि आपको ये इसकी जो प्रैक्टिस है वो अच्छे से हो जाए। कई बार क्या होता है ASSERTION रीजन के केस में क्वेश्चन बहुत सिंपल होता है, ASSERTION रीजन की स्टेटमेंट सिंपल होती हैं, लेकिन जब आप उसको अटेम्प्ट करते हो ना तो वहाँ पे कुछ ना कुछ कंफ्यूजन या मिसकंसेप्शन क्रिएट हो जाती है, जिसकी वजह से आपका जो आंसर है वो गलत हो जाता है। ऑलमोस्ट ऐसा होता है। सो, आप इस वीडियो को ध्यान से देखो, आप मेरी जो ASSERTION रीजन वाली वीडियो है वो सेपरेट वीडियो है एक कि कैसे ASSERTION रीजन समझने हैं, अटेम्प्ट करने हैं। डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक सबसे ऊपर होएगा, तो आप उसको प्लीज़ जाके एक बार चेक करिए। हार्डली फाइव टू टेन मिनट की वीडियो है, आपका ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। सो नेक्स्ट आगे और चैप्टर्स के ASSERTION रीजन एंड, uh, MCQs डिस्कस करने के लिए, देखने के लिए सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को। Subscribe this channel please guys. Thank you, thank you so much for watching this video.